Waheguru Jesus Allah Ram. Shrines of India.
धार्मिक नगरी तीर्थराज प्रयाग की महिमा अपरंपार है। मोक्षदायिनी मां Ganga के पावन तट पर बसे Prayagraj भक्तों की सभी प्रकार की मनोकामना पूरी करने वाले हैं। वेदों में बताए गए इनके महत्व को सारा संसार जानता है। उत्तर प्रदेश के Allahabad जिले में स्थित तीर्थराज प्रयाग को Kumbh की नगरी भी कहा जाता है। पूरब का ऑक्सफोर्ड माना जाने वाला Allahabad विश्वविद्यालय तीर्थराज की शोभा बढ़ा रहा है। ऐतिहासिक और आधुनिक महत्व के साथ ही ये शहर अपनी धार्मिक पवित्रता के लिए भी सदियों से मशहूर रहा है। यहीं पर है तीर्थराज प्रयाग। इसके महत्व को बताते हुए गोस्वामी तुलसीदास जी ने रामचरितमानस में लिखा है, को कही सकई प्रयाग प्रभाऊ, कलुष पुंज कुंजर मृगराऊ। अस तीरथपति देखी सुहावा, सुख सागर रघुवर सुखु पावा। प्रयाग को सभी तीर्थों का राजा कहा जाता है। ऐसी मान्यता है कि तीर्थराज से मिलने के लिए स्वयं समुद्र राज को भी प्रयाग आना पड़ा था। यहीं पर है पवित्र Ganga और Yamuna का Sangam. Ganga और Yamuna दोनों ही देश की बड़ी नदियां हैं। इसी पवित्र जगह पर आकर दोनों का मिलन होता है। इस स्थल को Sangam कहा जाता है। पौराणिक आख्यानों में Sangam को Triveni कहा गया है। इसके अनुसार यहाँ Ganga, Yamuna और सरस्वती तीनों का मिलन हुआ। कहा जाता है कि वो अब जमीन के नीचे से होकर बह रही हैं।
प्रयाग में ही है भारद्वाज ऋषि का आश्रम, जहां पर वन गमन के समय भगवान श्री राम अपनी पत्नी सीता और अनुज लक्ष्मण के साथ पधारे थे। पवित्र Sangam का ये तट भगवान राम की चरण धूलि से पवित्र हुआ है। यहीं पर है महावीर हनुमान जी की अनोखी प्रतिमा। ये प्रतिमा इसलिए अनोखी है क्योंकि बजरंग बली के आम मंदिरों से अलग यहाँ वो आराम से लेटे हुए हैं। Allahabad और आसपास के लोगों में इस मंदिर के बारे में विशेष श्रद्धा है। सम्मान से लेटी हुई इस प्रतिमा को श्रद्धालु bade hanuman जी कहते हैं। बड़ा शब्द इस प्रतिमा के कल्याणकारी प्रभाव से भी जुड़ा है। भक्त वत्सल हनुमान जी यहाँ आने वाले सभी श्रद्धालुओं की मनोकामना पूरी करते हैं। कहा जाता है जो भी श्रद्धालु यहाँ सच्चे मन से हनुमान जी के दर्शन और पूजन करता है, उसके सभी कार्य सफल हो जाते हैं। बांध के नीचे से ही शुरू हो जाती है Sangam की सीमा। Sangam तट पर जाने वाले मुख्य रास्ते में दाहिनी ओर ही है bade hanuman जी का पावन मंदिर। Sangam स्थान के लिए आने वाले श्रद्धालु यहाँ आकर bade hanuman जी के दर्शन कर पुण्य लाभ उठाते हैं। वैसे तो यहाँ हर दिन लोग दर्शन के लिए आते हैं, मगर मंगलवार और शनिवार के दिन यहाँ श्रद्धालुओं का हुजूम उमड़ पड़ता है। ये दोनों ही दिन हनुमान जी के माने जाते हैं। मान्यता है कि इन दिनों में हनुमान जी की पूजा करने से वो जल्दी प्रसन्न हो जाते हैं।
Shrines of India.